गुड इवनिंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। मेरा नाम है दिनेश और आप देख रहे हैं koundal views यूट्यूब चैनल। स्वागत है आपका मेरी एक न्यू वीडियो में, जिसमें हम बात करने वाले हैं CSIR Institute of Microbial Technology की तरफ से निकाली गई अपडेट के बारे में। इंस्टीट्यूट ऑफ माइक्रोबायल टेक्नोलॉजी की तरफ से रिक्रूटमेंट नोटिस आउट किया गया है और यहाँ पे जो आपकी वैकेंसीज रहने वाली हैं वो आपकी junior secretariat assistant and junior stenographer की रहने वाली हैं। यहाँ पर आप इनकी Official Website पर जाकर भी चेक कर सकते हैं। इनका यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नंबर आपको दिए गए हैं, आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ से आपको एडवर्टाइजमेंट नंबर 0.3/2021 यहाँ पे मिलेगा। इसका सारा डिटेल में एनालिसिस करने वाले हैं इस वीडियो में, तो वीडियो में एंड तक बने रहें और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए। डेली ऐसी लेटेस्ट जॉब अपडेट आपको प्रोवाइड की जाती हैं इस चैनल पर ऑफिशियल नोटिस के साथ में। तो इसी के साथ में आज की इस वीडियो को करते हैं शुरू। बात करें यहाँ पे डिटेल एडवर्टाइजमेंट की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे जो एडवर्टाइजमेंट नंबर आपको दिए गया है 0.3/2021 दिए गए हैं। और यहाँ पे बात करें इंस्टीट्यूट ऑफ माइक्रोबायल टेक्नोलॉजी की, तो ये काउंसिल ऑफ आपकी साइंटिफिक एंड इंडस्ट्रियल रिसर्च का इंस्टीट्यूट है, जिसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, जो वैकेंसीज यहाँ पे निकाली गई हैं। बात करें ऑनलाइन एप्लीकेशन की, तो यहाँ पे जो स्टार्ट रहेगी आपकी स्टार्टिंग डेट वो आपकी 2/8/2021 रहेगी एंड क्लोजिंग डेट यहाँ पे रहेगी ऑनलाइन सबमिशन की वो आपकी यहाँ पे 15/9/2021 रहेगी। उसके अलावा बात करें यहाँ पे वैकेंसीज के बारे में, तो यहाँ पे जो आपकी वैकेंसीज रहेंगी वो आपकी जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट की रहेगी, जो कि आपकी general and store and purchase में रहेगी, जिसमें कि नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें 7 आपको वैकेंसीज दी गई हैं, कैटेगरी वाइज आपको यहाँ पे डिवाइड किया गया है। बात करें यहाँ पे पे स्केल की, तो यहाँ पे जो आपको पे स्केल दिया जाएगा वो 7 सीपीसी का रहेगा एंड लेवल 2 का आपको पे स्केल दिया जाएगा, जिसमें अप्रॉक्सीमेट जो आपको सैलरी दी जाएगी वो आपकी 27,520 यहाँ पे रहेगी। अपर एज यहाँ पे 28 इयर्स रहेगी। उसके अलावा क्वालिफिकेशंस की बात करें, यहाँ पे अगर आपने 12th पास कर रखी है, उसके अलावा अगर आपके पास कंप्यूटर का नॉलेज है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। 12th आपकी यहाँ पर पास होने चाहिए। उसके अलावा कंप्यूटर का नॉलेज भी आपको यहाँ पे होना चाहिए। एंड बात करें यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट की, तो यहाँ पर आपका टाइपिंग टेस्ट भी लिया जाएगा, जो कि आपका 35 वर्ड पर मिनट रहेगा इंग्लिश में एंड 30 वर्ड पर मिनट आपका रहेगा हिंदी में। तो ये सभी चीज़ें आपकी यहाँ पे रिक्वायर दी गई हैं, जो भी क्वालिफिकेशन यहाँ पे दी गई है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। बात करें यहाँ पे नेक्स्ट पोस्ट की, जो कि जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट की रहेगी फाइनेंस एंड अकाउंट्स में। इसमें 2 वैकेंसीज दी गई हैं। उसके अलावा पे स्केल आपको सेम रहेगा एंड एज भी आपकी सेम रहेगी, क्वालिफिकेशन आपकी यहाँ पे सेम रहेगी। यहाँ पे जो आपकी क्वालिफिकेशन रखी गई है 12th अगर आपने अकाउंटेंसी में कर रखी है, मेजर सब्जेक्ट अगर आपका अकाउंटेंसी है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे proficiency in computer typing speed भी आपसे मांगी गई है 35 word per minute in English में and 30 word per minute in Hindi में आपकी यहाँ पर मांगी गई है, जो कि आपकी टाइपराइटिंग यहाँ पे रहेगी।
उसके अलावा बात करें पोस्ट नंबर थ्री की, जो कि जूनियर स्टेनोग्राफर की रहेगी। यहाँ पे आपको पे स्केल सेवन सीपीसी का रहेगा एंड लेवल फोर का रहेगा, जिसमें आपकी सैलरी अप्रॉक्सीमेट जो रहेगी वो आपकी छत्तीस हज़ार इक्कीस रुपये रहेगी। ट्वेंटी सेवन ईयर्स जो आपकी एज रहेगी यहाँ पे अपर एज रहेगी, जिसमें क्वालिफिकेशन आपकी ट्वेल्थ मांगी गई है। उसके अलावा आपकी स्पीड यहाँ पे मांगी गई है eighty word per minute in short hand and आपकी प्रोफिशिएंसी इन कंप्यूटर में आपकी टाइपिंग स्पीड मांगी गई है forty word per minute in typewriting in English में और thirty five word per minute in typewriting में आपकी हिंदी में। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे बता दी हैं। उसके अलावा बात करें यहाँ पे जॉब रिक्वायरमेंट एंड आपकी डिजायरेबल क्वालिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पे ऑल क्लरिकल्स आपकी टाइपिंग जॉब जो रहेंगी वो आपके other works assign from time to time आपको बता दिए जाएंगे। एंड नॉलेज ऑफ कंप्यूटर आपको यहाँ पर होना चाहिए, work of M S Word, Excel, typewriting in both English and Hindi का। बात करें यहाँ पे एब्रीवेशंस की, तो यहाँ पे सारी एब्रीवेशंस आपको दी गई हैं। उसके अलावा फॉर्म को अप्लाई करने की यहाँ पे बात करें तो फॉर्म को अप्लाई कैसे करना है, इनकी Official Website पर जाकर आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। डायरेक्टली आपको वहाँ से जाके फॉर्म को अप्लाई करना है, जिसकी लास्ट डेट पंद्रह नौ दो हज़ार इक्कीस रहेगी। उसके अलावा बात करें यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस की, नॉन रिफंडेबल फ़ीस आपकी रहेगी फाइव हंड्रेड रुपीज़, जो कि आपकी S C, S T, women's candidate, P W D candidates and आपकी जेंडर कैटेगरी, आपकी जो ex serviceman, C S I R employee जो रहेंगे उनके लिए यहाँ पे कोई भी फीस नहीं लगेगी। उसके अलावा जो बाकी कैटेगरी के बचते हैं उनके लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे फ़ीस रहेगी। उसके अलावा बात करें जनरल कंडीशंस के बारे में, सारी कंडीशंस आपको यहाँ पे दी गई हैं, आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। उसके आगे हम यहाँ पे बात करें सिलेक्शन प्रोसीजर की, तो यहाँ पे जो आपका सिलेक्शन प्रोसीजर रहेगा जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट की पोस्ट के लिए वो आपका टू पेपर्स में रहेगा। जो पेपर वन आपका रहेगा वो आपको मैं सारा सिलेबस यहाँ पे बता दूंगा एंड जो पेपर टू में आपका सिलेबस रहेगा वो भी आपको यहाँ पे मैं डिटेल में बता दूंगा। उसके बाद आपका टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा, उसके बेसिस पर आपकी सिलेक्शन की जाएगी। बात करें सिलेबस ऑफ रिटन टेस्ट जो भी आपका रहेगा post of junior secretariat assistant के लिए, तो यहाँ पे जो आपका पेपर वन रहेगा जिसमें कि आपका टाइम अलॉटेड होगा आपको नब्बे मिनट का। उसके अलावा मेंटल एबिलिटी टेस्ट आपका यहाँ पे लिया जाएगा जिसमें हंड्रेड क्वेश्चंस आपके रहेंगे, टू हंड्रेड मार्क्स के आपके यहाँ पे रहेंगे। उसके अलावा यहाँ पर कोई भी आपकी नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी। एंड बात करें यहाँ पे बाकी के सिलेबस की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो बाकी का आपका सिलेबस रहेगा वो आपका यहाँ पर इंक्लूडिंग आपकी जनरल इंटेलिजेंस रहेगी। उसके अलावा आपका quantitative aptitude, reasoning, problem solving and situational judgement आपका रहेगा। पेपर टू में जो आपका रहेगा वो आपका वन हॉर्स आपको दिया जाएगा जिसमें जनरल अवेयरनेस के फिफ्टी क्वेश्चन रहेंगे। उसके अलावा इंग्लिश लैंग्वेज में आपके फिफ्टी क्वेश्चन रहेंगे जो कि आपके वन फिफ्टी मार्क्स के रहेंगे और यहाँ पर आपकी जो वो नेगेटिव मार्किंग रहेगी। जो आपका मोड ऑफ एग्जामिनेशन रहेगा O M R based sheet के ऊपर रहेगा, कंप्यूटर बेस्ड ऑब्जेक्टिव टाइप आपका मल्टीपल चॉइस एग्जामिनेशन रहेगा। मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें तो आपका ये बोथ लैंग्वेज में रहेगा, हिंदी एंड इंग्लिश में। उसके अलावा क्लास ट्वेल्थ तक का आपको स्टैंडर्ड यहाँ पे दिए गए हैं and total number of question आपके टू हंड्रेड रहेंगे, जिसमें टोटल टाइम अलॉटेड आपको किया जाएगा टू आवर्स थर्टी मिनट का। बाकी सिलेबस आपको यहाँ पे मेंशन किया गया है।
उसके अलावा बात करें जूनियर स्टेनोग्राफर की पोस्ट के लिए, तो जूनियर स्टेनोग्राफर की पोस्ट के लिए आपका शॉर्ट हैंड के बेसिस पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा और टाइपिंग टेस्ट के बेस पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। एंड उसके अलावा जो आपका यहाँ पे स्क्रीनिंग रहेगा वो आपका ट्वेल्थ के एग्जाम के ऊपर रहेगा। जो भी आपके ट्वेल्थ में आपने पास आउट किया है उसके कितने आपके परसेंटेज रहे हैं उसके बेसिस पर आपकी यहाँ पे सिलेक्शन की जाएगी। आगे हम यहाँ पर बात करें बाकी की डिटेल्स के बारे में, तो बाकी की डिटेल्स आपको एडवर्टाइजमेंट सारी इनकी Official Website पर मिल जाएंगी, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं। अगर बाकी आपको यहाँ पे कोई प्रॉब्लम्स होती है फॉर्म को अप्लाई करने में तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी के डिटेल आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप GKY Dinesh sir पर भी मिल जाएगी, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। वहाँ से जाके भी आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको सारी पीडीएफ मिल जाएगी, वहाँ से आप डिटेल में इसका एनालिसिस कर सकते हैं। बाकी की सारी डिटेल मैंने आपको यहाँ पे बता दी हैं जो भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहने वाली थी, और बाकी का कुछ भी पूछना हो तो आप यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं। उसके अलावा फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डायरेक्टली वहाँ से फॉर्म भी अप्लाई कर सकते हैं। तो आज की इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं, और इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, good bye, take care.